आज की ये वीडियो है FLUID MECHANICS के most important chapter Hydrostatic Pressure के ऊपर, और इस चैप्टर के अंदर भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि SSC JE में बार-बार पूछे जाते हैं उन सबको हम कवर करेंगे वन बाय वन इसी वीडियो के अंदर, और उनसे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स और थ्योरी वाले क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आप क्वेश्चंस देख लो क्या-क्या सॉल्व करने वाले हैं हम। 3, क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 5, इसके अंदर भी 2-3 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर 6 इसको समझेंगे, और 7, 8, ठीक है। तो ये सब न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक है यूनिट्स। तो यूनिट्स क्या हैं? देखो प्रेशर की बात चल रही है तो प्रेशर की ही यूनिट्स होंगी। तो मिली बार, मिलीमीटर प्लस ऑफ एच जी, ये सब क्या क्या है यूनिट वो समझते हैं। पहले पहले समझते हैं प्रेशर होता क्या है। प्रेशर होता है force per unit area. Force के लिए हमें पता है न्यूटन होती है, या फिर न्यूटन को अगर जो हमें लिखना हो तो वो होती है, न्यूटन क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास कितना होता है, किलोग्राम। ए क्या होता है, एक्सेलरेशन, तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और नीचे एरिया होगा तो मीटर स्क्वायर। तो आप इसको इस तरह से तोड़ के देख सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़, अगर जो न्यूटन ऊपर है और एरिया नीचे है मीटर स्क्वायर में, तो इसको ही हम पास्कल भी बोल देते हैं। तो इतनी प्री रिक्वेस्टेड नॉलेज की हमें जरूरत थी। अब देखते हैं, अब देखते हैं one A T M. One A T M भी एक प्रेशर की यूनिट है, और इसको हम लिखने के लिए हम करते हैं one point zero one three two five into ten to power five pascal. तो जो वन ए टी एम होता है वो इतने पास्कल के बराबर होता है। 1 पास्कल मतलब 1 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, मतलब एक मीटर स्क्वायर एरिया पे जो फोर्स लग रही है 1 न्यूटन की लग रही है। अच्छा, 1 बार क्या होता है, 1 bar is equal to zero point nine eight seven into ten to power five A T M. चलो इसको ऐसे डायरेक्टली नहीं याद रखते हैं, पास्कल को याद रखते हैं। One pascal, oh sorry, one bar, one bar is equal to ten to the power five pascal, ठीक है। तो 1 newton per metre square into ten to power five is equal to 1 bar. आगे चलते हैं, तो यहाँ से हम ए टी एम और बार में रिलेशन निकाल सकते हैं। अच्छा, अगर जो पूछा जाए कि कौन सा बड़ा होता है तो ए टी एम बड़ा होता है। 1 ए टी एम है इतने पास्कल के बराबर और 1 बार है सिर्फ टेन टू पावर फाइव पास्कल के बराबर। क्वेश्चन ये था कि इन सब यूनिट में से सबसे छोटी यूनिट कौन सी है। तो पहली, पहली यूनिट से स्टार्ट करते हैं। अगर हम सब यूनिट्स को किसी एक पर्टिकुलर यूनिट में कन्वर्ट कर लें तो हम आराम से कंपेयर कर सकते हैं कौन सी सबसे छोटी है। तो सबसे पहले मिली बार पे आते हैं। मिली बार कितनी होती है, तो मिली बार, ठीक है, मिली बार को चलो पास्कल में कन्वर्ट करते हैं सबको। तो मिली बार, बार हमने देखा बार होती है ten to power five pascal, और मिली लिखा है तो मिली मतलब ten to power minus three से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा ten to the power two pascal. चलो पहली यूनिट हो गई ये। Second unit is millimetre of H G, millimetre of H G. Pressure जो हमारे पास होता है, ठीक है, वो होता है density into mass, Gravity, acceleration due to gravity into height. तो ये हमारे पास प्रेशर होता है। तो मिलीमीटर ऑफ एच जी का मतलब ये है कि अगर जो हमारे पास वन मिलीमीटर की हाइट है, वन मिलीमीटर की हाइट है वो भी मरकरी की, तो यहाँ पे कितना प्रेशर होगा। तो हाइट की जगह तो वन मिलीमीटर डालेंगे, जी हमें पता है, और रो की जगह डालेंगे हम डेंसिटी ऑफ मरकरी। तो वन मिलीमीटर ऑफ एच जी बराबर होगा रो, रो कितना है इसका thirteen point six into ten to the power three, ये डेंसिटी होती है मरकरी की, इंटू जी कितना है टेन लेंगे अभी यहाँ पे, और इंटू नाइन पॉइंट एट वन भी ले सकते हैं, लेकिन कैलकुलेशन ईजी करने के लिए हम टेन ले लिया, और एच कितना है वन मिलीमीटर। अच्छा, इसको मिलीमीटर को ten to power minus three से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये जो है मीटर, तो ये क्या है किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ठीक है, ये है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और ये है मीटर, तो सब ऐसा यूनिट में कन्वर्ट हो गया, तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो पास्कल में ही आएगा। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो देखो टेन पावर थ्री से ये गया तो ये हो जाएगा वन थर्टी सिक्स पास्कल। तो नेक्स्ट हमें देखना है वन न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर कितना होगा। तो वन न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर कितने पास्कल होगा, तो वन न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर। अच्छा, अब देखो मिलीमीटर स्क्वायर को हमें पास्कल में कन्वर्ट करना है तो नीचे मीटर स्क्वायर होना चाहिए, तो into ten to the power three into ten to power three, millimetre को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए टेन टू पावर थ्री से डिवाइड करते हैं, तो नीचे है तो ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा one newton per metre square into ten to power six, और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को ही पास्कल लिखते हैं, तो ये हो जाएगा ten to power six pascal. Next देखते हैं M P A, newton per millimetre square और एम पी ए दोनों सेम ही होते हैं। Next is kilogram force per centimetre square. देखो kilogram, one kilogram force per centimetre square, kilogram force का मतलब क्या है? देखो फोर्स क्या है, ये वन किलोग्राम फोर्स, मतलब फोर्स लग रही है वन किलोग्राम की, वन किलोग्राम मास होता है, मास को फोर्स में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं नाइन पॉइंट एट वन या फिर टेन से मल्टीप्लाई करते हैं, किसी एक से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब जी से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास फोर्स आती है। तो वन किलोग्राम फोर्स को कम, कम, इसको कन्वर्ट करने के लिए आ, मतलब वन किलोग्राम फोर्स को एक्चुअल न्यूटन में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे नाइन पॉइंट एट वन या फिर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। चलो टेन से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया न्यूटन अपॉन सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब डिवाइड करते हैं, तो यहाँ पे मीटर स्क्वायर आएगा और यहाँ पे लिखेंगे हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा one two three four five, ten to power five newton per metre square, और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है टेन टू पावर फाइव, यही होता, यही होता है हमारे पास पास्कल। और एटीएम का हमने देख ही लिया था कि one A T M is equal to one point zero one three two five into ten to power five pascal. तो यहाँ पे हम देखने में क्या पता चल रहा है कि सबसे छोटी ये हंड्रेड, वन थर्टी सिक्स, टेन पावर फाइव में आ गया, टेन पावर सिक्स है, तो सबसे छोटी जो यूनिट है हमारे पास वन मिली बार है। तो पहली यूनिट वाला हो गया। अब चलता है इन सब में रिलेशन क्या है, एटमॉस्फेयर, गेज, इन सब में।
तो चलो हम प्रेशर नापते हैं जीरो एटीएम से। मान लो यहाँ पे जीरो एटीएम है तो इसे एब्सोल्यूट जीरो है यहाँ पे, ठीक है। तो जब हम प्रेशर बढ़ा रहे हैं ऊपर की साइड, ठीक है, तो कभी ऐसा भी आएगा कि वन एटीएम का प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। तो इस जगह पे जो प्रेशर है वो कितना है, वन एटीएम ज़ीरो के रेस्पेक्ट में, ठीक है। अच्छा, ऐसा भी होगा कि कभी टू एटीएम आ जाएगा, ठीक है, तो ये हो गया टू एटीएम प्रेशर। तो देखो यहाँ का प्रेशर जो है पी का, बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो ये है टू एटीएम, ठीक है। लेकिन अगर हम देखें कि ये वन एटमॉस्फेयर से कितना ऊपर है, वन एटीएम। अच्छा, एटमॉस्फेयर से क्यों देख रहे हो, देख रहे हैं वन एटमॉस्फेयर मतलब कि जो एटमॉस्फेयर में जो प्रेशर होता है, ठीक है, उसको वन एटीएम मान लिया गया, ठीक है। अगर हम एब्सोल्यूट टर्म्स में देख रहे हैं कि ज़ीरो के रेस्पेक्ट में, मतलब एक्चुअल में यहाँ पे कितना प्रेशर है, टू एटीएम। लेकिन अगर जो हम देखेंगे कि हमारे जो एटमॉस्फेयर है उससे कितना ज़्यादा प्रेशर है, तो यहाँ पे कितना प्रेशर है, वन एटीएम। इसके रेस्पेक्ट में है वन एटीएम और ज़ीरो से देखेंगे तो टू एटीएम। अब इसको समझते हैं। तो अगर हम बोलेंगे टू एटीएम तो ये होगा पी एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मतलब बिल्कुल ज़ीरो के रेस्पेक्ट में, ठीक है। अगर हम देखेंगे कि यहाँ पे कितना प्रेशर, अगर हम बताएं P is equal to one ATM, अगर हम देखेंगे एटमॉस्फेयर की रेस्पेक्ट में, तो एटमॉस्फेयर की रेस्पेक्ट में अगर जो पॉजिटिव प्रेशर होगा उसको कहेंगे गेज प्रेशर, और नेगेटिव में होगा तो उसको कहेंगे हम वैक्यूम। तो समझते हैं इसको फिर से। तो अलग अलग पॉइंट पे हम देखते हैं कितना कितना प्रेशर है। चलो एब्सोल्यूट देखते हैं, इस जगह पे एब्सोल्यूट प्रेशर कितना है, तो पी एब्सोल्यूट होगा यहाँ पे 0.8 एटीएम, ठीक है। अच्छा, अगर जो हम देखेंगे इसके एटमॉस्फेयर के रेस्पेक्ट में, तो ऊपर से देखो कितना है, तो ऊपर से होगा ये टोटल यहाँ से यहाँ तक है वन एटीएम और यहाँ से यहाँ तक है जीरो पॉइंट एट, तो यहाँ से यहाँ तक कितना हुआ zero point two ATM. तो हम अगर जो इसको प्रेशर को इसके रेस्पेक्ट में नापेंगे तो हम इसको बोलेंगे कितना, zero point two ATM vacuum, ठीक है। आगे चलते हैं, उसके बाद चलो मान लो इसको नापते हैं हम, तो पी एब्सोल्यूट कितना होगा यहाँ का, पी एब्सोल्यूट होगा यहाँ पे टू एटीएम, ठीक है। अच्छा, अगर जब हम यहाँ से नापेंगे तो यहाँ से पॉजिटिव में जा रहा है तो ये कितना होगा वन एटीएम, ठीक है। पी जो गेज होगा, ठीक है, एटमॉस्फेयर से ऊपर की साइड पॉजिटिव वाला होगा उसे मानेंगे पी गेज, ठीक है। अच्छा, यहाँ से देखते हैं one point five ATM है, यहाँ से वन पॉइंट फाइव एटीएम है, तो पी एब्सोल्यूट कितना है one point five ATM. P gauge कितना है, इससे कितना ऊपर है पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव एटीएम है पी गेज। आई गेस आपको इन एग्जाम्पल से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है स्पेसिफिक ग्रेविटी। ये क्या है, इसको समझने के लिए पहले समझते हैं कि मान लो एक कंटेनर है जो वन मीटर क्यूब का है, ठीक है, तो उसके अंदर हम पानी अगर जो भरेंगे तो मान लो पानी यहाँ तक भरा, अब इसका वेट करेंगे, अगर जो वेजल का वेट हटा दें, सिर्फ पानी का वेट देखेंगे तो वो कितना आएगा, थाउजेंड किलोग्राम। इसलिए हम कहते हैं जो पानी की डेंसिटी होती है वो थाउजेंड किलोग्राम पर मीटर क्यूब होती है, कि वन मीटर क्यूब में थाउजेंड किलोग्राम आ जाता है। लेकिन अगर यहाँ पानी की जगह हम कुछ और भरने लगे, मान लो हम यहाँ पे पानी की जगह भरेंगे मरकरी, ठीक है, वन मीटर क्यूब में ही, तो उसमें रो एच जी, ठीक है, तो उस वन मीटर क्यूब में कितना आएगा, thirteen point six into ten to power three kilogram.
तो उसके अंदर जो मरकरी का वेट होगा वो आएगा 13.6 किलोग्राम। स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है? स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है कंपैरिजन कि वाटर के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ पे रो एच जी कितनी होगी? 13.6 into ten power three kilogram पर मीटर क्यूब। स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है कि, आ, कि पानी के रेस्पेक्ट में जो दूसरा लिक्विड है उसकी जो, उसकी जो डेंसिटी है वो कितना गुना है। तो जी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जी ऑफ मरकरी जैसे हमें निकालना है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, rho H G upon rho water. तो रो एच जी कितना है, 13.6 into ten power three kilogram पर मीटर क्यूब, और वाटर की कितनी है, 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इससे एक हटा तो 13.6, तो जी ऑफ मरकरी कितना आया, 13.6। हाँ, तो इससे हमें ये भी पता चल रहा है कि अगर जी किसी का 1 से ज़्यादा आया, ठीक है, तो उसमें क्या केस में क्या होगा, उस केस में जो पर्टिकुलर लिक्विड है उसकी जो डेंसिटी है वो वाटर से ज़्यादा होगी, और अगर जो लेस देन 1 हुआ, जैसे ऑयल होते हैं तो उनकी जो डेंसिटी होती है पानी से कम होती है। तो ये हो गया स्पेसिफिक ग्रेविटी। आगे चलते हैं प्रेशर बैलेंस। चलो पहले उस पर क्वेश्चन कर लेते हैं तीसरे नंबर वाले क्वेश्चन टॉपिक पे ही, कि pressure in terms of metres of oil equal to 4.5 metre of water. मतलब इसका क्या है कि अगर 4.5 मीटर का कॉलम है पानी का, वो इस जगह पे प्रेशर लगा रहा है कितना, मतलब इस जगह पे प्रेशर पी लगा रहा है, कितना है पानी, four point five, four point five metre. तो उतना ही प्रेशर लगाने के लिए ऑयल को कितना हमें यहाँ पे भरना पड़ेगा। तो हमें ये पता है कि जो ऑयल है वो हल्का होता है पा-, पानी से, तो उसे ज़्यादा भरना पड़ेगा, तब यहाँ पे उतना ही प्रेशर लगाएगा। तो प्रेशर का फॉर्मूला होता है pressure is equal to rho into G into H. तो देखो यहाँ पे प्रेशर कितना है, यहाँ पे प्रेशर है rho of water 1000 into G कितना है 10 इंटू एच कितनी है 4.5। उतना ही प्रेशर लगाना है ऑयल से, तो इसको बराबर करेंगे हम रो, रो ऑफ ऑयल, ठीक है। यहाँ पे देखो जी ऑफ ऑयल दी हुई है, अगर जो रो ऑफ ऑयल हमें निकालना है, rho of oil is equal to निकालना है। अच्छा, हमने जी का फॉर्मूला पढ़ा था, G is equal to rho of liquid upon rho of water. तो रो ऑफ लो, रो ऑफ लिक्विड हमें निकालनी है, तो रो लिक्विड जो होगा वो होगा जी रो वाटर। तो आगे से कभी फॉर्मूला ऐसे नहीं लिखेंगे, सीधा सीधा अगर जो हमें बताना है जी रो ऑफ लिक्विड लिखनी है हमें किसी की भी, तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, जी इंटू रो डब्ल्यू कर देंगे बस, ठीक है। तो रो ऑफ लिक्विड कितनी होगी, G into rho liquid, rho water, ठीक है, 1000 इंटू जी कितना है 10 इंटू एच कितना है निकालना है, जी कितना है zero point nine, zero point nine. तो इन दोनों को सॉल्व करेंगे, 1000 से 1000 गया, 10 से 10 गया, तो 4.5 is equal to H into zero point nine, nine five या फोर्टी फाइव, तो H is equal to five metre. तो हमें 4.5 अगर जो पानी लगा रहा, मतलब पानी की हाइट लेनी पड़ रही है, तो ऑयल की हमें लेनी पड़ेगी 5 मीटर हाइट।
अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, प्रेशर बैलेंस। GATE और ESE में तो बहुत पूछा जाता है इस टाइप का क्वेश्चन। अब देखते हैं SSC में भी आने लगा है और ये SSC का ही PREVIOUSYEAR है। अगर आपने इस टाइप का क्वेश्चन 10 बार कर रखा है तभी वहाँ पे इस क्वेश्चन को करने के लिए कूदना, नहीं तो आपका पहले कॉन्सेप्ट सोचने में आपका टाइम लगेगा, दूसरा फिर कैलकुलेशन करने में। अगर सिर्फ आपको लग रहा है कैलकुलेशन करने में टाइम तो ही करना ही इसको सोल्व। तो करते हैं स्टार्ट। किस तरह से करेंगे बिल्कुल बेसिक से देखते हैं। इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए बस एक की पॉइंट की ज़रूरत है। वो की पॉइंट ये है कि हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, मतलब हॉरिजॉन्टल लेवल पे जो प्रेशर होता है वो सेम होता है। जैसे यहाँ पे का प्रेशर यहाँ का प्रेशर सेम होगा। कंडीशन ये है कि यहाँ से यहाँ पहुँचने में आपने लिक्विड चेंज नहीं किया। जैसे इस जगह का प्रेशर और इस जगह का प्रेशर सेम है। अगर आप यहाँ से आए, इधर से चल के आए, क्या आपने लिक्विड चेंज किया? नहीं, ये रेड वाला लिक्विड था, यहाँ पे भी रेड वाला लिक्विड, तो मतलब यहाँ का प्रेशर यहाँ के प्रेशर के बराबर है। ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा, यहाँ से यहाँ का प्रेशर क्या सेम है? देखते हैं। यहाँ से चल के चलो, ऊपर आए ऊपर आए ऊपर आए, चेंज हो गया। यहाँ पे एयर थी और यहाँ पे लिक्विड चेंज हो गया, तो हमने यहाँ पे लिक्विड जो मीडियम है वो चेंज कर दिया, तो मतलब यहाँ का प्रेशर यहाँ के प्रेशर से बराबर नहीं होगा। चलो आगे चलते हैं, यहाँ का और यहाँ का प्रेशर देखते हैं सेम है कि नहीं है। यहाँ से चले यहाँ पहुँचे, ठीक है, यहाँ पे जो लिक्विड था यहाँ पे वही सेम लिक्विड है, तो यहाँ का और यहाँ का प्रेशर सेम होगा। बस यही कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे और इसका आंसर निकालेंगे। क्वेश्चन में पूछा है कि जो इस लिक्विड की जी है, स्पेसिफिक ग्रेविटी है, वो कितनी है। ठीक है, क्वेश्चन में जो 3.2 मीटर ये सब दिया है, ये कहीं डेटम के रेस्पेक्ट में दिया है कि यहाँ से ये 3.2 मीटर है, यहाँ से 2.743 मीटर है, ठीक है, इस तरह से गिवन है। यहाँ से 3.048 मीटर है, यहाँ से 3.429 मीटर है, ये सब दिया है। ठीक है, सोल्व करते हैं इसको। अब इसको ऐसे समझो, मान लो ये पाइप है, आप यहाँ से एयर ब्लो कर रहे हो, यहाँ से फूंक मार रहे हो, तो ये क्या है, ये लिक्विड नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, ये उठेगा, ये नीचे उठेगा और यहाँ से ये ऊपर उठना स्टार्ट करेगा। लेकिन ये ऊपर नहीं उठ रहा है, ये एक जगह स्टेबल है, ठीक है, इक्विलिब्रियम में है, ये ऊपर नहीं उठ रहा है। इसका मतलब यह है कि यहाँ से जो प्रेशर लग रहा होगा वो आप जितनी फूंक मार रहे हो उसके बराबर हो गया। ठीक है, तो हम इसी का ही यूज़ करेंगे यहाँ पे। अब इसको सोल्व करने के लिए एक, एक आपको नॉलेज और लगेगी। देखो यहाँ पे प्रेशर जो है वो minus ten point ten point eight nine K P A दे रखा है। अब इसको समझो कि जब हमने अभी देखा था तो जीरो से हम जब ऊपर बढ़े थे तो यहाँ से पी एट एटमॉस्फेयर आया था, ठीक है, तो ये था जीरो के पी ए। क्या नेगेटिव के पी ए की बात करी थी, वो कुछ एग्जिस्ट नहीं करता। जीरो ए टी एम तक पहुँचे थे हम, मतलब पी ए टी एम तक पहुँचे थे, वन ए टी एम तक पहुँचे थे। उसके बाद ऊपर जब गए थे तो पॉजिटिव में था, नीचे गए थे तो नेगेटिव में था। ओके, पीछे कुछ गलती हो गई शायद। तो पीछे जब हमने क्वेश्चन किया था तो हमने बताया था कि ये 0.2 A T M vacuum pressure है, ठीक है। तो या तो इसको बोल दो 0.2 A T M vacuum pressure, या फिर इसको बोल दो माइनस zero point two A T M, ठीक है, अब ये गेज प्रेशर हो जाएगा। ठीक है, तो ये बस अगर हम इसको यहाँ से नेगेटिव हटाना चाहते हैं तो हम इसको बोलेंगे वैक्यूम प्रेशर, और नेगेटिव लगाएंगे तो हम इसे बोलेंगे गेज, क्योंकि गेज उधर की साइड पॉजिटिव है तो इधर नेगेटिव होगा, बस इतना सा फ़र्क है। अब अगर जो हमें यहाँ पे माइनस दिख रहा है, दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब ये इसने यही बोला है कि ये वैक्यूम प्रेशर है इधर। ठीक है, तो मतलब हम इसको एटमॉस्फेयर के रेस्पेक्ट में लेंगे। ठीक है, तो मतलब हम यहाँ पे अब ज़ीरो मानेंगे और इसके नीचे और इसके ऊपर चलेंगे। कैसे करेंगे अभी देखते हैं। अब इस न्यूमेरिकल को सोल्व करने के लिए हम इक्वेशन लिखेंगे इधर से उधर तक। तो मतलब यहाँ पे प्रेशर एट ए, फिर ऐड करेंगे, ऐड करेंगे, ऐड करेंगे, ऐड करेंगे, इज इक्वल टू लिखेंगे यहाँ पे जो प्रेशर है। ठीक है, कैसे लिखेंगे देखते हैं, चलो शुरू करते हैं। इस जगह पे क्या है प्रेशर, पी एट ए। ठीक है, आगे चलते हैं, यहाँ से यहाँ तक आए। ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल है तो यहाँ पे और यहाँ पे प्रेशर सेम होगा। अच्छा, अब ऊपर से नीचे आ रहे हैं यहाँ तक। ठीक है, जब हम यहाँ से यहाँ तक आ रहे हैं तो ऊपर से नीचे जाते हैं तो देखो यहाँ पे था सिर्फ कुछ मॉलिक्यूल नहीं था, यहाँ पे था ऊपर वाले जितने मॉलिक्यूल हैं नीचे प्रेशर लगाएंगे तो प्रेशर बढ़ रहा है। इस जगह पे ऊपर वाले सारे मॉलिक्यूल प्रेशर लगाएंगे तो ये प्रेशर बढ़ रहा है, तो यहाँ से यहाँ तक प्रेशर बढ़ेगा, प्लस कितना बढ़ेगा, रो वाटर, मतलब रो जो भी होगा इसका जी इंटू रो वाटर। ठीक है, यहाँ पे कोई लिक्विड होगा उसकी डेंसिटी कितनी होगी, जी रो वाटर। ठीक है, इंटू एच, ये हाइट कितनी है एच। देखो यहाँ से ये है 3.2 मीटर और यहाँ से ये है 2.743 मीटर, तो ये कितनी हुई 3.2 माइनस 2.743। चलो अब यहाँ से ऐसे ऐसे प्लस माइनस करने से अच्छा है यहाँ से सीधा यहाँ आ जाए, यहाँ पे प्रेशर और यहाँ पे प्रेशर बराबर है। ठीक है, तो देखो अगर जो यहाँ पे आके आपने बढ़ाया तो उतना ही आपको कम करना पड़ेगा, तो सीधा यहाँ से उठा के सीधा यहीं इसी पॉइंट पे आ जाओ हॉरिजॉन्टली। अच्छा, बराबर होगा प्रेशर कैसे पता चला, ये देखो सेम लिक्विड में जा रहे हैं हम। ठीक है, अब यहाँ पे आ गए, अब यहाँ पे भी कितना प्रेशर है, इतना ही है। आगे चलते हैं, यहाँ से हम जब ऊपर उठ के ऊपर उठ के यहाँ पे आएंगे तो प्रेशर क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो माइनस में लगाएंगे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे है क्या, एयर। अच्छा, अभी हमने देखा कि ये माइनस में है तो मतलब हम एयर के रेस्पेक्ट में ही हम देख रहे हैं, तो एयर का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो जीरो होता है। मतलब यहाँ पे जैसे हम एटमॉस्फेयर प्रेशर तक आ गए यहाँ पे, वैसे तो इसका प्रेशर है वन ए टी एम, लेकिन अगर जो हम इसके रेस्पेक्ट में देखेंगे ऊपर और नीचे, नीचे और ऊपर, तो यहाँ से क्या हो, इस पॉइंट पे हम क्या मानेंगे, जीरो प्रेशर मानेंगे हम यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे मानेंगे हम जीरो प्रेशर, और फिर नीचे जाएंगे नेगेटिव, ऊपर जाएंगे पॉजिटिव। तो यहाँ पे इसने जीरो के मतलब एयर को माना हुआ है जीरो और उसके रेस्पेक्ट में माइनस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे एयर का प्रेशर है ये है जीरो, यहाँ तक पहुँचे हम तो यहाँ पे कितना है जीरो, ये पूरा जीरो प्रेशर है यहाँ पे। अच्छा, यहाँ से हम यहाँ आ सकते हैं डायरेक्ट, बिल्कुल देखो यहाँ से सेम मीडियम में आ रहे हैं हम, तो यहाँ का प्रेशर यहाँ का प्रेशर बराबर। ठीक है, अब यहाँ से आते हैं इस जगह पे, तो, तो ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो प्लस होगा, प्लस इस लिक्विड का density G B into rho water into H कितना है, यहाँ से यहाँ तक की हाइट, तो वापस से देखो यहाँ से वहाँ तक की हाइट है 3.429 और यहाँ तक की है 3.048, तो इतनी हाइट कितनी होगी, ये होगी 3.429 माइनस 3.048। ठीक है, प्लस प्लस यहाँ से यहाँ तक पहुँच रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक पहुँच रहे हैं तो कोई प्रेशर का इंक्रीज नहीं हो रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पे इंक्रीज हुआ फिर डिक्रीज हुआ, और यहाँ का और यहाँ का प्रेशर बराबर है, तो प्लस जीरो। अब इसको टोटल बराबर कर देंगे जो यहाँ से प्रेशर लग रहा है, ठीक है, प्रेशर ड्यू टू एटमॉस्फेयर, यहाँ पे ऊपर एटमॉस्फेयर है ना, और प्रेशर एट एटमॉस्फेयर कितना है, जीरो, क्योंकि हम एटमॉस्फेयर की रेस्पेक्ट में ही ले रहे हैं। अच्छा पी ए कितना है, पी ए यहाँ पे minus ten point eight nine, minus ten point eight nine, K P A है तो into ten power three pascal लिख लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। अब इस इक्वेशन को साफ साफ लिखेंगे तो कुछ ऐसे बनेगी। जी जो था यहाँ पे ये था वन पॉइंट सिक्स, अच्छा रो ऑफ वाटर कितनी होती है, ten point six, ten power three, ठीक है, सबकी वैल्यू पुट कर दी, यहाँ से निकलेगी जी की, जी बी की वैल्यू, जी की वैल्यू आएगी यहाँ पे, अगर जी को हम मानेंगे, ठीक है, एक गलती यहाँ पे ये हुई, प्रेशर जो होता है वो होता है rho of liquid into G into H, तो ये तो हुआ रो, रो ऑफ लिक्विड और ये हुआ एच, यहाँ पे जी भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ पे जी मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे भी जी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जी बी की वैल्यू कितनी आएगी, into nine point eight one करेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे भी नाइन पॉइंट एट वन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ से जी बी की वैल्यू जो हमारे पास आएगी वो आ जाएगी वन। अगर आप ये कैलकुलेशन कर सकते हो तभी इसको छूना क्वेश्चन को, वैसे कैलकुलेशन हो जाएगी। अगर आप ये दस सेकंड के अंदर लिख सकते हो ये इक्वेशन तो ही आप इस क्वेश्चन को करना। अगर आप इसमें क्वेश्चन की इक्वेशन लिखने में ही बहुत टाइम लगा रहे हो तो कैलकुलेशन में भी बहुत टाइम लग जाएगा, तो इसका मतलब देखना ही मत इस क्वेश्चन को, ठीक है। आगे चलते हैं। तो ये हो गया प्रेशर बैलेंस। अब देखते हैं force on object in water, interesting topic. तो अलग अलग शेप के हमारे पास ऑब्जेक्ट हैं, रेक्टेंगल है, पानी के अंदर है, पानी की सतह पे है बिल्कुल, ट्रायंगल है, ठीक है, ऐसा टेढ़ा मेढ़ा है, सब पे प्रेशर, सब पे फोर्स निकालेंगे कि जो पानी के अंदर हमने डाल दिया तो इस पर फोर्स कितनी लग रही है ये हम निकालेंगे यहाँ पे। तो फोर्स निकालने के लिए सिर्फ एक फॉर्मूला याद रख लो, F is equal to rho water into G into H bar into A. देखो ये तो प्रेशर है ही, rho into G into H into A, force is equal to pressure into area, ठीक है। अच्छा रो वाटर जो भी लिक्विड होगा उसकी रो इंटू जी पता ही है, एच बार क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक का जो, जो हमारे पास शेप होगी उसका सेंट्रोइड ऊपर से, मतलब आपका जो सरफेस है वहाँ से सेंट्रोइड तक का डिस्टेंस, ये होगा एच बार, ठीक है। ट्रायंगल के लिए अलग होगा, रेक्टेंगल के लिए अलग होगा, इंटू ए जो भी सरफेस होगा उसका एरिया। चलो सोल्व करते हैं सबके ऊपर फोर्स। चलो यहाँ पे जो पानी है यहाँ पे, तो पानी की डेंसिटी कितनी होती है, ten power three kilogram per metre cube into G कितना है, टेन लेके चल लेते हैं, ten metre per second square into H bar. H bar क्या है, सेंट्रोइड। देखो सेंट्रोइड निकालने के लिए देखो रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का सेंट्रोइड एच बाई टू पे होता है, तो one by two zero point five. अच्छा इसकी यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी होगी, ये होगी जीरो पॉइंट फाइव और ये होगी जीरो पॉइंट फाइव, तो ये हो गया वन वन। ये हमारे पास हो गया प्रेशर इंटू एरिया। एरिया क्या है, रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो वन इंटू टू टू, तो ये आ जाएगा हमारे पास Two two into ten to power four three four newton. ठीक है, अच्छा ये अगर जो सतह पे होता और और ईजी हो जाता। फिर से देखते हैं, फॉर्मूला लगाते हैं, rho water G H bar into A, ये फॉर्मूला है। तो देखो रो वाटर वही रहेगा टेन पावर थ्री, जी कितना है टेन ही रहेगा, एच बार कितना है, देखो यहाँ से यहाँ तक की सेंट्रोइड कितना हुआ, वन मीटर का था तो ये zero point five, zero point five into area कितना है वन इंटू टू, टू, तो ये हो जाएगा हमारे पास जीरो पॉइंट फाइव टू वो हो जाएगा वन, तो ये हो जाएगा टेन पावर फाइव फोर न्यूटन। पहले था two into ten power four, अब हो गया टेन पावर फोर। चलो अब देखते हैं इस ट्रायंगल पे कितना फोर्स आएगा टोटल। फॉर्मूला लगाएंगे force is equal to rho water G H bar into A. चलो रो वाटर कितना है वही रहेगा ten power three into G कितना है टेन इंटू एच बार। देखो जो ट्रायंगल होता है तो देखो पहली बात तो बताओ सेंट्रोइड जो होगा हाफ से ऊपर होगा कि नीचे होगा, हाफ से नीचे होगा। देखो ज़्यादा वाली जगह है तो सेंट्रोइड होगा नीचे की साइड, कितना होगा ये होगा यहाँ से टू एच बाई थ्री और नीचे से होता है एच बाई थ्री। ठीक है, देखो टू आ गया यहाँ पे, मतलब ये जो है नीचे की साइड होगा सेंट्रोइड, तो मतलब ऊपर से ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा, इसलिए यहाँ पे टू एच बाई थ्री से हुआ। ठीक है, नीचे से कम डिस्टेंस पे इसलिए एच बाई थ्री। तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी हो गई zero point five plus two into H कितना है, एच है वन बाई थ्री, तो ये होगा हमारे पास एच बार कितना zero point five plus two by three into area कितना है इसका half into one into two, तो हमारे पास आ जाएगा one point one seven into ten पर फोर न्यूटन। कंपेयर कर सकते हैं आप बाकी सबसे। ठीक है, इस पे फोर्स थोड़ी कम आई। ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा थोड़ा सा चेंज कर दिया, अब ये रेक्टेंगुलर ही है, इस तरह से है और ये एंगल पे है, तो अब क्या होगा इसके ऊपर फोर्स, तो कॉन्सेप्ट के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। फोर्स जो होती है हमारे पास वो होती है rho water G H bar, ये हो गया प्रेशर इंटू एरिया। चलो रो वाटर क्या है टेन पावर थ्री, जी कितना है टेन इंटू एच बार देखते हैं यहाँ पे इसका, ये रेक्टेंगल कुछ ऐसे पड़ा है। ठीक है, तो जो इसका सेंट्रोइड होगा वन पॉइंट टू मीटर पे होगा, तो यहाँ से वन पॉइंट टू मीटर पे होगा, लेकिन जो फॉर्मूला है उसके अंदर हम ये निकालते हैं कि सरफेस से ये कितना नीचे है इसका एच बार, ये देखते हैं। तो ये वन पॉइंट टू मीटर, तो ये कितना होगा, देखो ध्यान से देखो, तो ये हो गया सिक्सटी डिग्री, यहाँ पे एंगल दे रखा है, यह है वन पॉइंट टू मीटर, तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा sine sixty degree, one point two into sine sixty degree. तो एच बार हमारे पास कितना आ गया one point two into sine sixty degree, तो one point two into sine sixty degree हो गया रूट थ्री बाई टू। ठीक है, इंटू एरिया कितना है, देखो लेंथ है ये और ब्रेड्थ है ये, लेंथ कितनी है two point four metre into breadth कितनी है वन पॉइंट टू फाइव, तो इसका आंसर आ जाएगा, फोर्स आ जाएगी फोर्स आ जाएगी three one one seven six point nine newton. लेकिन यहाँ पे एक गलती हमने कर दी है, क्या हमने यहाँ लिया है रो ऑफ वाटर, लेकिन यहाँ पे उसने दे रखा है G is equal to two point five. Original question में है G is equal to zero point eight five. तो इसको देखो रो ऑफ वाटर दे, हमने रो ऑफ वाटर लिख दिया, लेकिन हमें रो ऑफ लिक्विड लिखना था। और रो ऑफ लिक्विड क्या होता है, जी इंटू रो वाटर। तो रो वाटर तो हमने कर दिया, जी से और मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो जीरो पॉइंट एट फाइव से और मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास आ जाएगा ये twenty six, twenty six thousand newton. और इसको किलो न्यूटन में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो twenty six kilo newton answer. इस टाइप की मिस्टेक्स एग्जाम में हो सकती है, तो ध्यान से देखें कि लिक्विड कौन सा दिया हुआ है। तो ये हो गया force on objects in water. अब देखते हैं सेंटर ऑफ प्रेशर। तो थोड़ी थ्योरी देखते हैं इसकी। मान लो हमारे पास ये लिक्विड है, पानी ही है, इसके ऊपर एक रेक्टेंगुलर प्लेट है। तो जो प्रेशर है वो क्या है, यहाँ पे प्रेशर जो होता है रो वाटर जी एच, हमने अभी देखा था प्रेशर वो ये होता है, तो एच के साथ साथ ही बढ़ता है। तो मतलब यहाँ पे जीरो है, एच इक्वल टू जीरो, यहाँ पे एच इक्वल टू वन हो गया तो इतना हो गया प्रेशर, यहाँ पे एच इक्वल टू टू होगा तो थोड़ा और प्रेशर हो जाएगा, ठीक है, एच इक्वल टू थ्री होगा और प्रेशर हो जाएगा, तो कुछ इस तरह से हो जाएगा प्रेशर, ठीक है। अब इस पूरे प्रेशर की वजह से जो फोर्स आ रही है वो हमने देखी कितनी थी, rho water G H bar into A. तो फोर्स जो इसकी वजह से आ रही है वो आ रही है इतनी, F is equal to rho water G H bar A. तो ये फोर्स जो है यहाँ पे लगेगी, यहाँ पे लगेगी, सेंटर पे लगेगी, कहाँ पे लगेगी? तो ये ट्रायंगल है तो हम ये नहीं कह सकते कि सेंटर पे लगेगी, तो लगेगी कहाँ पे ये, तो हम उसको मानेंगे कि जहाँ पे भी लगेगी उसको ही कहते हैं सेंटर ऑफ प्रेशर, जिस जगह पे फोर्स लगेगी। और उस फोर्स को निकालने का तरीका होता है, एक फॉर्मूला याद रख लीजिए, H centre of pressure is equal to H bar plus I G sine square theta upon A H bar, ठीक है। समझते हैं इस जरा फॉर्मूले को। तो मान लो ये रेक्टेंगल बार है, ऐसे पड़ी हुई है, ठीक है। तो अगर हमें पूछा है कि ये इसके ऊपर जो पानी की वजह से फोर्स है वो कहाँ पे लगेगी, तो वो लगेगी यहाँ पे कुछ। मान लो ये एच बार है यहाँ पे, देखो हमने देखा एच सी पी जो होगा वो एच बार से थोड़ा ज़्यादा ही होगा, तो एच बार मान लो यहाँ पे है तो एच सी पी होगा थोड़ा ज़्यादा, एच सी पी, ठीक है, H bar plus something H C P, यहाँ पे समझ में आ रहा है, H bar plus something is equal to H C P. तो एच सी पी जो होगा एच बार से हमेशा नीचे ही होगा, ये बात समझ में आई, ठीक है। अब ये बाकी टर्म क्या है वो समझो। ये जो थीटा है वो है ये कि कितने एंगल पे है, ठीक है। इसको ये समझो कि मान लो थीटा यहाँ पे ज़ीरो होता, थीटा ज़ीरो होता तो मान लो इस तरह से बनती है, थीटा ज़ीरो होता तो मान लो ये पैरेलल हो जाती, तो यहाँ पे जो फोर्स होती, ठीक है, यहाँ पे जो एच बार होता वो और एच सी पी होता वो दोनों बराबर हो जाता, क्योंकि सरफेस एक ही जगह पे है, ठीक है। तो ये देखा हमने थ्योरेटिकली, न्यूमेरिकल देखते हैं, थीटा को रख दो यहाँ पे जीरो, ठीक है, तो ये हो जाएगा जीरो और एच सी पी बराबर एच बार, मतलब सही है फॉर्मूला। तो अब समझते हैं ये आई जी क्या होगा। तो इसको समझो कि ये रेक्टेंगुलर बार है पानी के अंदर, मान लो इस तरह से पड़ी है पानी के अंदर, ठीक है। तो जब इस पर फोर्स लगेगी ऐसे फोर्स लगेगी तो ये इस तरह से घूमेगी, इस तरह से, तो किसके अबाउट घूम रही है, इसके अबाउट, इसके अबाउट घूम रही है, ठीक है। तो आई जी हम क्या है, I G centre of, centre of gravity के अबाउट जो इनर्शिया लेंगे वो होगा। तो मतलब जो ये है इसका सेंटर यहाँ पे सेंटर ऑफ ग्रेविटी के अबाउट इसका इनर्शिया लेंगे। तो जैसे रेक्टेंगल है ये है मान लो, तो जिसके अबाउट घूम रहा है, मान लो ये बी है ये डी है, तो जो इसका आई होता है वो होता है B D cube by twelve. अच्छा बी का क्यूब क्यों नहीं लिया, डी का क्यों लिया? तो देखो ज-, जिससे कट करेगा, ठीक है, उसी का क्यूब लेते हैं, बस इस तरह याद रख लो। तो आई अलग अलग केस में अलग अलग ले लेंगे हम। साइन थीटा हमने देख लिया, एच बार हम निकाल सकते हैं, तो हम एच सी पी निकाल सकते हैं। चलो अब क्वेश्चन करते हैं इसका। तो इसका सेंटर ऑफ प्रेशर निकालना है, फॉर्मूला लिखेंगे सबसे पहले, फिर पुट करेंगे value. H C P is equal to H bar plus I G sine square theta upon A H bar, ठीक है। तो चलो पहले साइन स्क्वायर थीटा को ही देख लेते हैं। देखो यहाँ से इससे जो एंगल है ये theta is equal to ninety degree है, यहाँ पे थीटा 90 डिग्री डालेंगे तो ये हो जाएगा 1, 0 नहीं 1 होएगा। तो बचा हमारे पास formula I H bar plus I G upon A H bar. चलो एच बार देखते हैं पहले। ये है रेक्टेंगल, तो इसका सेंटर पे आएगा एच बार, तो ये होगा फोर पॉइंट फाइव बाई टू, ठीक है, प्लस वन पॉइंट फाइव। तो एच बार कितना है one point five plus four point five by two plus I G कितना होगा, इसके अबाउट घूमेगा, ठीक है, इसके अबाउट घूम रहा है, ये है कुछ इस तरह से। तो ये कितना है बी, ये कितना है डी, तो आई कितना होगा B D cube by twelve. अच्छा एरिया कितना होगा बी इंटू डी, ठीक है। एच बार हमारे पास यही है one point five plus four point five by two, ठीक है। तो देखो B D B D square, तो ये हमारे पास हो जाएगा one point five plus four point five by two plus D, D कितना है फोर पॉइंट फाइव, ये डी है जो फोर पॉइंट फाइव है, फोर पॉइंट फाइव का whole square upon twelve into one point five plus four point five by two. Calculate करते हैं जरा इसे, तो ये आता है हमारे पास फोर पॉइंट टू मीटर। कैलकुलेशन से ना घबराएं, अगर आप इसे सोल्व करोगे तो देखो फाइव का फैक्टर यहाँ पे, फाइव का फैक्टर यहाँ पे, थ्री का भी फैक्टर है, कट जाएगा सब कुछ, फोर पॉइंट टू मीटर बचेगा। तो एच सी पे आएगा फोर पॉइंट टू मीटर। ऊपर से भी देखते हैं, देखो फोर पॉइंट फाइव का आधा आधा टू पॉइंट टू फाइव मीटर और वन पॉइंट फाइव ऐड किया तो ये आया हमारे पास थ्री पॉइंट सेवन फाइव मीटर। हमने अभी प-, पढ़ा था जो एच बार होगा उससे थोड़ा ज़्यादा आएगा, तो देखो थोड़ा ज़्यादा आया फोर पॉइंट टू मीटर। अगर तीन ऑप्शन होते थ्री पॉइंट सेवन फाइव मीटर से कम और चौथा ऑप्शन सिर्फ फोर पॉइंट टू मीटर होता तो डायरेक्ट फोर पॉइंट टू मीटर लगा देते, कोई कैलकुलेशन ना करते। अब थोड़ा कॉन्सेप्ट तो सीख लिया, अब थोड़े शॉर्टकट पे आते हैं। अब इन सब का वाई सी पी निकालेंगे नहीं, डायरेक्टली याद करेंगे कैसे करते हैं। देखो ये है, इसकी मान लो डेप्थ है डी, इसकी डेप्थ डी है, इसकी डेप्थ डी है और इसका डायमीटर डी है, तो इनका सीधा वाई सी पी याद रखने की बात क्या है, देखो डी है तो ये हो जाएगा डी बाई टू, ठीक है। तो इसका जो वाई सी पी होगा उसको कैसे ट्रिक क्या है उसकी, डी बाई टू आ गया ना, तो एक यहाँ पे बढ़ाओ, यहाँ पे आएगा टू और यहाँ पे आएगा थ्री, यही इसका वाई सी पी है, याद रख लो। इसका, इसका एच बार देखो पहले क्या है, इसका ऊपर से एच बार जो होगा टू एच बाई थ्री होगा, मान लो ये एच हाइट है तो ये होगा टू एच बाई थ्री, ठीक है। टू एच बाई थ्री क्यों है, एच बाई थ्री क्यों नहीं है, देखो ऊपर से ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा, नीचे से कम डिस्टेंस पे, क्योंकि ज़्यादा मास यहाँ पे है, तो टू एच बाई थ्री है इसका क्या एच बार।
तो वाई सी पी बनाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर वाले को बढ़ाएंगे एक तीन, नीचे वाले को एक बढ़ाएंगे चार, तो इसका वाई सी पी है three H by four. Check कर लेना, यही होता है। यहाँ से देखते हैं, यहाँ से इसका एच बार कितना है, इसका एच बार है कितना, एच बाई थ्री, ठीक है। यहाँ से ऊपर की साइड ज़्यादा है तो यहाँ से एच बाई थ्री होगा इसका एच बार। तो वाई सी पी कितना होगा, एक बढ़ाएंगे टू, एक बढ़ाएंगे चार, तो टू एच बाई फोर मतलब एच बाई टू, इसका वाई सी पी होगा एच बाई टू, ठीक है। इसका देखते हैं, इसका थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। इसका एच बार क्या है, सेंट्रोइड कहाँ पे है, इसका है सेंट्रोइड डी बाई टू, तो इसको याद रख लो कि हम इसको लिख सकते हैं फोर डी बाई एट, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो बस फोर डी बाई एट लिखने के बाद बस फाइव डी बाई एट इसका ये है, मतलब कोई ट्रिक नहीं बनी, लेकिन ये इसका ही होता है ये। अच्छा, ये ट्रिक हम कब लगाएंगे, ये ट्रिक सिर्फ हम तब लगा सकते हैं जब बिल्कुल सरफेस से टच हो। अगर ये नीचे आ गया जैसे पहले वाले केस में था, उस केस में हमें पूरा फॉर्मूले का यूज़ करके ही निकालना पड़ेगा। तो ये हो गया सेंटर ऑफ प्रेशर। अब देखते हैं इंस्ट्रूमेंट्स। तो सब फैक्ट्स हैं, याद रख लेते हैं। बैरोमीटर जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर नापते हैं, कुछ इस तरह से होता है, मरकरी होती है, तो यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर लगेगा तो उसकी वजह से ये उठ जाएगा। यहाँ पे कोई प्रेशर नहीं है तो यहाँ पे लगाएंगे तो यहाँ पे उठ जाएगा। तो जितनी हाइट उठा, ठीक है, उसको ही हम देख लेंगे। ये मरकरी है, मान लो मरकरी है, तो इसका rho liquid into G into H, मान लो इतना प्रेशर, इतना इतना हाइट उठ गया तो एच यहाँ पे डालेंगे, जी डालेंगे, रो लिक्विड जो भी होगा यहाँ पे वो डालेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास प्रेशर। तो ये पी ए टी एम जैसा हमने पीछे कैलकुलेट किया था। मैनोमीटर दो होते हैं, सिंपल होता है, डिफरेंशियल। सिंपल क्या होता है, डायरेक्टली प्रेशर निकालता है। डिफरेंशियल क्या होता है, प्रेशर डिफरेंस निकालता है। Differential manometer difference in pressure निकालता है, डायरेक्ट प्रेशर नहीं निकालता। अब मैन सिंपल मैनोमीटर भी पीजोमीटर की तरह होता है, ठीक है, और यूट्यूब मैनोमीटर होता है। पीजोमीटर जो होता है वो क्या होता है, जैसे मान लो ये हमारे पास है, इसके अंदर लिक्विड लगा हुआ है, साइड में एक इस तरह से स्टैंडिंग वो पाइप लगा दिया, तो यहाँ पे जो लिक्विड है ये उठ के यहाँ पे यहीं तक आएगा, ठीक है। तो इससे हम यहाँ पे प्रेशर निकाल लेंगे। आगे क्या है, यूट्यूब मैनोमीटर। अच्छा हाँ, पीजोमीटर से हम नेगेटिव प्रेशर नहीं नाप सकते, ठीक है, और इनकन्वीनियंट होगा अगर जो लार्ज प्रेशर होगा। क्यों? क्योंकि देखो जितना, अब जैसे मान लो ये पाइपलाइन है, इसके अंदर प्रेशर बहुत हाई है, तो इसको बैलेंस करने के लिए हमें यहाँ पे जो लिक्विड रखना पड़ेगा उसकी भी हाइट ज़्यादा रखनी पड़ेगी, क्योंकि रो रो जी एच, ठीक है, तो जितना ज़्यादा प्रेशर होगा हाइट उतनी ज़्यादा रखनी पड़ेगी, तो यहाँ पे इनकन्वीनियंट हो जाएगा कि इससे हम इसका प्रेशर नापें, उतनी हमें ज़्यादा हाइट रखनी पड़ जाएगी, तो इसलिए हम पीजोमीटर से हाई प्रेशर नहीं नापते और गैस प्रेशर भी इससे नहीं नाप सकते। आगे यूट्यूब मैनोमीटर आ जाता है, इससे नेगेटिव प्रेशर भी नाप लेते हैं। कैसे नापते हैं, मान लो यहाँ पे नेगेटिव एयर है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, यहाँ पे वैक्यूम मतलब नेगेटिव प्रेशर है, यहाँ पे आ, हमारे पास क्या है एटमॉस्फेयर। तो यहाँ पे जब नेगेटिव प्रेशर है तो एटमॉस्फेयर का प्रेशर ज़्यादा हुआ तो ये नीचे की साइड इसको धकेलेगा और यहाँ से इसको उठा देगा, तो ये जितना उठेगा उतना ही pressure rho water G H से हम निकाल लेंगे। आगे चलते हैं, पीजोमीटर हो गया, यूट्यूब हो गया। अच्छा, वेंचुरीमीटर क्या होता है, डिस्चार्ज निकालने के काम आता है, और मीटर भी डिस्चार्ज निकालने के काम आता है। पीटो ट्यूब किसी एक पर्टिकुलर जगह पे वेलोसिटी निकालने के काम आता है। नेक्स्ट टॉपिक चलते हैं, लास्ट टॉपिक है प्रेशर एट बॉटम, इसको निकालते हैं। तो प्रेशर का फॉर्मूला सीधा बताया था, rho water G into H, ठीक है। यहाँ से अब यहाँ आओ, ठीक है, तो कितनी हाइट नीचे आए, एच हाइट हम आए कितनी हाइट नीचे, जीरो पॉइंट थ्री।
ठीक है, रो कितना था, रो लिक्विड लिखेंगे हम यहाँ पे। अच्छा, इस रो लिक्विड क्या होगी इसकी, जी इंटू रो वाटर। किसी भी रो लिक्विड क्या होता है, जी रो वाटर। तो जी कितना है, 0.8, रो वाटर कितना है, ten to power three into height कितनी है, 0.3 प्लस, अब यहाँ पे आओ, यहाँ पे क्या है, कौन सा लिक्विड निकल के आए हम, वाटर। तो रो वाटर कितना है, टेन पावर थ्री, जी कितना है टेन इंटू एच कितना है 0.6, इसको ऐड कर देंगे, आंसर आ जाएगा। ये हुआ रो लिक्विड, ये हुआ एच और ये हुआ इंटू टेन जी। तो इससे हमारे पास आंसर आ जाएगा eight two zero four, eight two four zero newton पर मीटर स्क्वायर। टेन पावर थ्री से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा eight point two four kilo, kilo newton पर मीटर स्क्वायर। ये लास्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें क्या है, ये प्रेशर नाप रहा है, तो प्रेशर जब यहाँ पे नापा तो आया फिफ्टी के पी ए, यहाँ पे नापा तो हंड्रेड के पी ए। यहाँ पे जो प्रेशर है वो है इस हाइट की वजह से, ठीक है। तो फिफ्टी के पी ए बराबर किसके होगा, के पी ए बराबर होगा ये जो प्रेशर है इसकी वजह से। यहाँ पे प्रेशर क्या होगा, rho into G into H. Rho liquid कितना है, rho liquid into G into ये हाइट कितनी है, टोटल हाइट एच है और यहाँ से यहाँ तक हाइट है टेन, तो एच माइनस टेन। अच्छा, यहाँ पे है हंड्रेड, हंड्रेड बराबर रो लिक्विड वापस से rho liquid into G into ये हाइट कितनी है, ये हाइट है H minus five, H minus five, ठीक है। दोनों को डिवाइड करेंगे, यहाँ से एच की वैल्यू आएगी, कितनी आएगी, एच की वैल्यू आएगी यहाँ से पंद्रह मीटर, और किसी एक में वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ से आएगी रो लिक्विड, तो फिफ्टी के पी ए, के पी ए को इंटू टेन पावर थ्री कर देंगे, न्यूटन मीटर स्क्वायर में हो जाएगा। रो लिक्विड इंटू जी कितना है टेन इंटू एच कितना है फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस टेन फाइव, तो रो लिक्विड हमारे पास आ जाएगी टेन पावर थ्री। तो इससे हमें समझ में आया कि ये पानी ही था। So that's all for this video, thank you.